हेलो दोस्तों, welcome to tutti frutti. So दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे Physics Wallah की। Physics Wallah का जब भी हम नाम सुनते हैं तो सबसे पहली इमेज जो हमारे दिमाग में आती है वो आती है Alakh Pandey की। Alakh Pandey Physics Wallah के फाउंडर हैं। आज के वीडियो में हम बात करेंगे Physics Wallah की कि आखिर Physics Wallah में आजकल चल क्या रहा है। तो शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। Physics Wallah की शुरुआत Alakh Pandey ने एक छोटे से यूट्यूब चैनल से की थी और देखते ही देखते ये आज भारत का one of the top most educational institute बन गया है। Physics Wallah इंडिया की one hundred and first unicorn company भी बनी। Alakh Pandey एक कॉलेज ड्रॉप आउट हैं। ये चाहते थे कि भारत में एजुकेशन इतनी सस्ती हो कि कोई भी आम बच्चा, कोई भी गरीब बच्चा एजुकेशन आसानी से ले सके और इसी मोटिव के साथ Alakh Pandey ने Physics Wallah की शुरुआत की। इन्होंने I I T J E E और नीट जैसे एग्ज़ाम्स की फ़ीस बिल्कुल कम से कम रखी ताकि गरीब से गरीब बच्चा प्रिपरेशन कर सके और इंजीनियर और डॉक्टर बन सके। साथ ही इनके पढ़ाने का तरीका भी बच्चों को बहुत पसंद आया और यही कारण रहा कि Physics Wallah आज एक ब्रांड बन चुका है। लेकिन कहते हैं ना, हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। Will now see the dark side of Physics Wallah. जैसे ही कोविड नाइन्टीन आया और सारे ऑफलाइन इंस्टीट्यूट्स बंद हो गए तो बच्चों के पास और पेरेंट्स के पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था, एडटेक कंपनीज। Physics Wallah और Physics Wallah जैसी और भी एडटेक कंपनीज एकमात्र ऑप्शन बच गए। Alakh Pandey उस समय तक बहुत ही रीज़नेबल अमाउंट में एक क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे थे, तो बच्चे भर भर कर Physics Wallah में एनरोल करने लगे। जैसे जैसे एनरोलमेंट बढ़ने लगे, Physics Wallah as a company emerge होने लगी। इसी के साथ Physics Wallah ने हायरिंग स्टार्ट की और अपनी टीम को ग्रो किया। कोविड सिचुएशन नॉर्मल होने के बाद Physics Wallah ने अपने अलग अलग शहरों में ऑफलाइन सेंटर्स भी खोले, जिसके लिए टीचर्स और अदर एम्प्लॉयज़ की ज़रूरत थी, तो उन्होंने हायरिंग शुरू की। हायरिंग के दौरान Physics Wallah ने कुछ ऐसे अनप्रोफेशनल एम्प्लॉयज़ को हायर कर लिया जो कि सिस्टम को मैनेज ठीक से नहीं कर पाए। सिस्टम काफ़ी बढ़ गया था और उसको मैनेज करना इतना आसान नहीं था। वहीं अनप्रोफेशनल लोगों की हायरिंग ने सिस्टम को पूरी तरह से बर्बाद कर दिया। Physics Wallah पर यह भी इल्ज़ाम लगाया जाता है कि इन्होंने फंडिंग लेने के लिए फेक हायरिंग की है, जिसके कारण इन्होंने क्वालिटी पर ध्यान न देकर नंबर्स पर ध्यान दिया और अनप्रोफेशनल एम्प्लॉयज़ को भी हायर कर लिया। अनप्रोफेशनल और अनएजुकेटेड एम्प्लॉयज़ ने Physics Wallah के सिस्टम को दीमक की तरह अंदर से खोखला करना शुरू कर दिया, जिसके कारण Physics Wallah में इंटरनल पॉलिटिक्स इतनी बढ़ गई कि Physics Wallah के तीन टॉप फैकल्टीज़ ने Physics Wallah को छोड़ दिया और ख़ुद का यूट्यूब चैनल संकल्प भारत नाम से शुरू कर दिया। उन सभी टीचर्स का कहना यही है कि Physics Wallah का सिस्टम अब वैसा नहीं रहा जैसे पहले था। कुछ अनप्रोफेशनल और अनएजुकेटेड लोगों के कारण सिस्टम में काफ़ी लूप होल्स आ गए हैं, जिससे बच्चों को भी काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है। और जिस मोटिव से Physics Wallah की शुरुआत की गई थी वो मोटिव अब पूरा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है और यही कारण उन टीचर्स ने बताया Physics Wallah को छोड़ने का। इसके अलावा पेरेंट्स और बच्चे खुद Physics Wallah के सिस्टम से परेशान हो गए हैं। कई पेरेंट्स जिन्होंने अपने बच्चों को Physics Wallah में एडमिशन दिलाया है वो अब रिफ़ंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन Physics Wallah से उन्हें कोई भी रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। कई बच्चों का कहना है कि Physics Wallah में उस लेवल का क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर दोनों ही नहीं मिल रहे हैं जिस लेवल की रिक्वायरमेंट एक आई I T J E और नीट स्टूडेंट्स को है। और यही कारण है कई बच्चे रिफ़ंड के लिए अप्लाई कर रहे हैं, लेकिन Physics Wallah की तरफ से कोई रिस्पॉन्स नहीं मिल रहा है। अब हालात तो यहाँ तक पहुँच गए हैं कि Physics Wallah से खुद के एम्प्लॉयज़ को ही निकाला जा रहा है। एम्प्लॉयज़ को फोर्स किया जा रहा है कि वो रिज़ाइन कर दें और कोई एम्प्लॉय अगर इसका विरोध करता है और रिज़ाइन करने से मना करता है तो उनकी सैलरी होल्ड पर रख दी जा रही है। कुछ एम्प्लॉयज़ जिनके साथ ऐसा हुआ है उन्होंने पीडब्ल्यू की इस सच्चाई को सोशल मीडिया के ज़रिए लोगों के सामने लाने की कोशिश की है। इसके रिएक्शन में पीडब्ल्यू के एच आर हेड उन सभी एम्प्लॉयज़ से सोशल मीडिया से इस तरह की सारी पोस्ट को डिलीट करने के लिए प्रेशर बना रहे हैं। एक एम्प्लॉय ने बताया कि वो पिता बनने वाले थे तो वो पेरेंटल लीव पर गए थे और पेरेंटल लीव से आने के बाद उन्हें पता चला कि उन्हें जॉब से निकाल दिया गया है, वो भी बिना किसी रीज़न के। ऐसे कई एम्प्लॉयज़ हैं जिन्हें फोर्सफुली पीडब्ल्यू से यानी Physics Wallah से निकाला जा रहा है, वो भी बिना किसी रीज़न के। इससे ये बात सच होती नज़र आ रही है कि कहीं ना कहीं पीडब्ल्यू ने फंडिंग लेने के लिए फेक हायरिंग की और अब जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म हुआ, सब कुछ नॉर्मल हुआ, पीडब्ल्यू के क्वालिटी कंटेंट और क्वालिटी टीचर्स प्रोवाइड ना करने के कारण बच्चे दूसरी इंस्टीट्यूट्स की ओर शिफ्ट होने लगे, तो पीडब्ल्यू ने अपने एम्प्लॉयज़ की फायरिंग शुरू कर दी। एक समय ऐसा भी था जब सब कहते थे P W is not a company, it's a emotion, और आज वही पीडब्ल्यू अपने ही स्टूडेंट्स और उनके पेरेंट्स, यहाँ तक कि अपने ही टीचर्स और अदर एम्प्लॉयज़ के इमोशंस के साथ खिलवाड़ कर रहा है। Alakh Pandey को आज भी सभी बच्चे बहुत प्यार करते हैं। Alakh Pandey की वजह से ही आज कई गरीब बच्चे इंजीनियर और डॉक्टर बनने का सपना देख रहे हैं और बन भी रहे हैं। लेकिन पीडब्ल्यू में कुछ अनप्रोफेशनल और अनएजुकेटेड लोगों के कारण लग रहा है कि पीडब्ल्यू भी उसी रास्ते पे चल पड़ी है जिस रास्ते पर अदर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स हैं। तो दोस्तों, मैं चाहता हूं आज का ये वीडियो आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो Alakh Pandey तक पहुंचे और Alakh Pandey अपने पीडब्ल्यू के परिवार को दोबारा उस तरह से इमोशनली कनेक्ट कर सकें जिस तरह से उन्होंने पीडब्ल्यू की शुरुआत की थी।
और बच्चे, उनके पेरेंट्स और पीडब्ल्यू के एम्प्लॉयज़ पीडब्ल्यू पर अपना विश्वास दोबारा कायम कर सकें। दोस्तों, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और hashtag P W stop doing this लिखकर कमेंट करो ताकि बच्चों को और पीडब्ल्यू के एम्प्लॉयज़ को इंसाफ मिल सके। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Till then have a good day.